स्वाल यहां पर यह पूछना चाहूँगा इंडिया की मैं बात करूं तो वह अपने सारे पडोसियों के साथ मिलकर काम करता है और अगर बंगलादेश के तलुकात इंडिया के साथ अच्छे हैं बंगलादेश की अकर एकोनमी देखे कहां पर है अगर अफगानिस्तान के बा करके उनके साथ जिदबाजिया लगा कर बैठ जाते हम क्यों नहीं अपनी बातों को आगे बढ़ा पाते रिलेशन को अच्छे तरह ठीक क्यूं नहीं कर लेते हैं तो किश्मीर के मसले पे जो पाकिस्तान है खासकर पाकिस्तान यह बहुत ही बहुत ज्यादा डील है क्योंक के पाकिस्तान के जो कै रहे है हैं यह से काम लेना चाहिए पाकिस्तान अस ऒगठ तक यह तीन कोई नहीं किया जोओ आए कोई मीम इद्धे में ह― मकबूदा तो नहीं जो इंडिया के कभजे में है उसके अंदर जब 10% जो हिंदू थे तब वो थे हैं अब तो नहे हैं तक् वो पाकिस्तान के कबजे में और दूसरा इंडिया के कबजे में है फिर इनके कुछ शलाथ् मेरे हैल मैं इंडिया जो जो है वो किश्मीर के साथ अचा स्लूग कर रहे हैं तो हम यह नहीं कहेंगे कि हम किश्मीर अजाद कर रहेंगे क्योंकि वो पैट्रोल विजिट कर लेना लेकिन कश्मीरी लोग चाहते क्या हैं बेसिकली कि अगे लोग का मुकफफ क्या है अगर मैं बात करो इंडिया के कश्मीर के जहां पर जिसे हम सिरी नगर कहते हैं शिरी नगर के अंदर जो के दुबाई की कंपने बहुत बड़ी इंवेस्टमेंट करने जा रही है सबसे बड़ा मौल बनाने जा रही है लगता के पाकिस्तानी गौर्णंट आप लोग को फसल्टस देनी जोत्ahn हैं यह व मौत बड़ बड़ी इंवेस्टमेंट है पाकिस्तानी गौर्णंट ने ठ्राइले स्टेशन तक नहीं धिया अमारे पास रेल तक नहीं जाती अमारे पास जो एिर्पोर्ट है वो भी हमारे पास नहीं है किश्मीर का अपना हम वहां से अगर बिरूने मुलक हमारे किसी आदमी ने जाना हो तो वो इसलामबाद या लहूर में आता है तो फिर पाकिसतान के साथ रहना एक बेव कुफी है तो हम जादा तर नैश्नलिस्टे जो है नैश्नलिस्ट लोग यह तो नहीं हूं लगाते हैं वो खुद्मुथारी का न्खाट हैं पहले कुछ टाम पहले तो आप कहते थे के भाई कश्मिर बने का पाकिस्तान लेकिन आ ह चुरू से मौकिफ था या फिर अभी आगजें जो कुछ लोग हैं जो किश्मीर बने का पाकिस्तान का नारा लगाते हैं लेकिन जो ज्यादा तर लोग हैं किश्मीर बने का खुद मुखतार का नारा लगाते हैं आपने पिछ्टी अरसे में 25 मेरी को हमारे एक लीडर थी यसी एक बच्ची की अवाद सुनकर उस स्कूल को डिवेलप कर लिया है नरेंदर मोधी की हुकूमत ने क्या कहना चाहेंगे कि अभी मुझूद है जो सिनेरियों है चल रहे हैं पाकिस्तान के अंदर कितने बच्चे रो रहे हैं क्या हलाद है क्या काम सही चल रहा है क्या नहींच चल रहा है attach है तो पाकिस्तान उक्रणि केonds जो आपड़ करता है। उनको वहाँ उनको पूरे-पूरे हुकूग दे दे मड़ी बात है, हम तो खरदूर के तीसरी पाटी है, उबाद में देखेंगे इसाँ तो अगर आप शुक्री आप आपने जानी है, उबाद में पाकिस्तानी कश्मीर बात है, तो खरद खरद दो करें, बहुत शुकरी आपका कि एम सेनेर्यों के ओपर फोड़ी से डिसक्स करना चाहूंगा आप से बाचित करना चाहूंगा क्या गरीब आदमी का इस हलात के ओपर गुजारा हो सकता है बिल्कुल गुजारा नहीं हो रहा गरीब आदमी जब बहुत सफर कर रहा है महंगाई जो अपने इंतहाब पर और वहां पर वो सिर्फ सियासी डिप्लोमेसी और सियासी कश्मकश और एक दूसरे को नीचा दिखाने की यह कश्मकश है उस में कहीं नहीं आपको नहीं लगता कि हम भी जिम्मधार हैं इतनी महंगाई वी यह लोग कहीं पर आपको प्रोटेस्ट करते वे नजर आ रहे हैं नहीं वह पाकिस्तान में तो कोभी प्रोटेस्ट महंगाई खिलाफ आज तक हुआ ही नहीं वो इसलिए नहीं कि जो जो गरीब आदमी जो सफर कर रहा है ना उसके पास अगर वो प्रोटेस्ट के लिए निकले ना तो वो उस दूसरे दिन उसके बच्छों के लिए सुबा शायद खाना भी नहों सर क्यों वह इसलिए कि उसके पास इतना सेविंग्स ही नहीं है कि वह एक दो दिन प्रोटेस्ट करें और वह मतलब है आप तो यह कि मुल्क की सतर परसंट साथ परसंट अबादी जो है वह दिन को कमाती है तो फिर दूसरे दिन का नाश्टा सुबा लेकर जाती है इसके साथ इस कदर मफलोश कर दिया गया है यह किया गया है यह तो एक सिस्टमेटिकली पाकिस्तान को इस तरह गरीब किया गया है मैं आपको इसमें पंजाबी के मिसाल देता हूं कि एक चोधरी था ध्याद का और एक एक चोटा जमीदार था तो उस वह उसको उसने जुए क कि दड़ डाली और वह जब और जुए हारता था था ना तो के दो हमारे साथ जो आना जो बड़ी ताक्ते है उन्होंने यही किया और हमारे चुब बिच में कुछ इदारें और कुछ सियस्तदान वह इस में उन्होंने धला का किरार्द दाहर गी कि आम सो रहे हैं हाँ जी बिल्कुल कौम जो है अब क्या करें सो यह नहीं तो क्या करें जो बैसिक जो टोपिक है उसके उपर आउंगा मैं अभी जम्मू किश्मीर के अंतर जो इंडिया के बास जो किश्मीर है सर वहां पर एक छोड़ी से बच्ची उड़ती है उड़कर घबाल पकड़ के एक व्लॉग टैप की गडियो बनाती है यह बताती है कि जो इंडिया की गोर्मेंट है मुझीदा क mirror adventure moji को मुछातिफ करते हुब कहती के जनाब आप तो पूरी दुनिया की बात सुनते हैं आप तो पूरी इंडिया क्या बास सुने आपने इतनी सब की ब कर देते हैं मैं यहां पर बाद यह करना जा रहा हूं एक बच्ची की आवास सुनकर जहां पर इंडिया की गौर्वर्मेंट ने इतना बड़ा स्ट्रब लिया पाकिस्तान के यह अलाद है यहां पर क्या हो रहा है पाकिस्तान में तो आप सिस्कियां आहें और मैं बता नहीं सकता कि लोगों के साथ क्या क्या होता है लेकिन उनकी कोई शुनवाई नहीं है भारत में जहमूरियत है जिस तरह की भी है जहमूरियत है पाकिस्तान में नाम नहाद फरसूदा निजाम जहमूरियत है यह जब फरसूदा निजाम हकूमत फरसूदा जहमूरियत यह चल नहीं सकती, यह एक दिन कलैप्स होनी है, अगर पाकिस्तान के लोगों ने, अनान एक्तिदार के लोगों ने इसका नोटिस ना लिया, तो यह शायद खुद यह कर रहे हैं, मुझे तो ऐसल हम, मतलब है, हम अजाद कब हुए हैं बाले मुझे बाता है, 47 में हमें अजा कि अजादारी का लवता है, 1947 में, कि हम और उसके बाद अभी देखने हैं, आज की बात मैं बताता हूं आपको, कि मुझे मैं चुके मेरा तल्लक भी कश्मीर से है, तो मैं आपको यह बात बताता हूं कि कश्मीर के मामले पर जो बरतानुई वफद था उसको और मीडिया उस कि अजादार के लिए सीड़ी बना रहा है, तो देखें कि यहां आप बात करते हैं, यहां पर किश्मीर में देख लें, जह हमारा जो आजाद कि शमीर है, इक दार की जंग, पैसों से लोग खरीदे जा रहे हैं, मुझे मुझे खुद पता है, मैं एक आपको पता हूं कि मै आज एक आपको बात बताता हूं कि बैरिश्टर सुतान महमूद के वजीर आजम बनने में भी मैं शामिल था, क्योंकि कुछ लोग हम चंद तीन चार लोग हम रावल पिंडी में इक्तदार के मंबह वहां पहुंचे थे और वहां पे यह तैय हुआ था कि दो साल के बाद आ वजीर आजम होंगे और वह उसके बाद मेरे ही जिम्में यह कुरा फाल निकला था मैंने मरी चनार होटल में खालिक हाल में एक इजलाश बलाया था और उसमें हमने यह इन मैंने लोगों को बता दिया कि यह होगा और वहां पे हमारी जो उसक्त जमाद जो ती वाल लिबरे प्राकत अली खान के साथ क्या हुआ बाकी लोग अकबर बुक्रिटिय के साथ क्या हुआ यह यहां पर यह जब तक बड़ी बड़ी हकाइक से इंकिशाफ कर रहे हैं बड़ा उठाई जारे हैं मैं डरता नहीं हो किस अब अमर के इस इस इसे में भी हूँ लेकिन जिन्दग प्रश्मीरियों के लिए वो बहुत ज्याद है और वहां पर देखें ना किमुनिकेशन रसुल सायल ट्रेन तक उन्हों ने चला दी है तो लेकिन वो लोग आजादी को फौकिया देते हैं आजादी के नाम पर लोग अपनी जाने कुर्बान कर रहे हैं मैं आपको बता हूँ स्याद अलीशा गिलानी साप पाकिस्तानी जरूने जिरिलिस से कुछ उन्होंने स्वाल बोचा थे कि गलानी साब आप चाहते हैं कि पाकिस्तान आपके लिए क्या करें उद nggakऄा हमारे लिए कुछ ना करें वो खुद अपने मैश्यत को बेंतर करें अ इससे बड़े में यह मैं समझता हूँ कि उन्होंने एक बहुत बड़ा दिया था शायद वो यह मुंक्साना मस्ट राता यह उन्होंने पाकिस्तान पे अगर जाएगा तो फिर कश्मीर का भी को मसला मसला नी रहाएगा कि असलम्लाइकूम जी वालेकम असलाम आप अरिफ खान मेरा नाम है जी अपर एक इस तो सर क्या हला चल रहे हैं आपका तो माशाहला से अच्छा सा गुजारा हो रहा होगा लेकिन आपके बाद कस्टमर भी तो आते होंगे आपके इरेध्गिरे रिल्लीटिप भी तो ऐसे हो कि जिनका कैसे गुजारा होता होगा आज के इस ताम के अंदर थोड़ा सा गाइड की जी बाइज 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 अब बाइज कोई कारोबार नहीं बिलकुल कारोबार नहीं है स्लो है बिलकुल क्या समयते हैं कि इस लो होने के पिछे क्या वजवाल लगए कुमत की वेशे हैं अगर कुमत आज स्टेबल हो जाएं तो खलात बैतर हो जाएंगे और चोटा सी एक इलतिजा लेकर एक वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर हूँ एक छोटी सी बच्ची है जिसकी वीडियो करती है विलोगिंग करते हुए कहती के नरेंदर मोदी जी आप तो पूरी दुनिया की बाते सुनते हो हर एक की बात सुनते हो हमारी बेकिल्द जाया कि यह मेरा स्कूल के अंडिवैलब है इसको तो डिवैलब कर दो वह वीडियो तिनी फारल हो जाती है कि वह सुकूल के अ ऐसी होना जी दो लेकर हमारे जो पराने बो वह तो सोये हुएं अगर हम यहां चीकें भी मारते हैं एक जाल भीगए तो हमारी तो कोई नहीं अगर यहां भी ऐसा हो जाएं तो बहुत अच्छा लगता कि आपको जै जो हमारे मुलक के ऐलाद खराब इसको ठीक कैसे किया जा सकता है और आने वाले के अंदर में क्या इक्दामाथ करने सका बूसुर्ब बुजब लेक्शन, आज अब पर फेशनल इन्साने, आपका एक बिजनस है, बुजनस मायंड के तूरू मैं बदा अगर हम अपने प्रोसी के साथ, जहांपर इंडिया की गौर्मेंट इस चोटी सी बच्ची की बात सुन सकता है, वहांपर पाकिस्तान की जो हलात कराब है, अगर हमारे तलोकाद इंडिया के साथ अची होते, तो क्या आज इंडिया हमारी आलप ना करता हमारी मदद ना करता जरूर करता है इंडिया के साथ जब हमारा कारोबार था बागा बाटर के थूरू तो हम बहुत खुशाल थे बलब ट्रकों को ट्रकों को ट्रक हमारे जाते थे बहुत अच्छा बिजनस था अगर बिजनस खु